किसंगडबास अभिवासक संग अध्यक्ष अमित गोट ने टोल हटाय जाने की मांग को लेकर विधायक दीपचन खेरिया को P.W.D. मंत्री के नाम वकीलों की ओर से मांग पत्र सोपा गोट ने पत्र में किसंगडबास खेरतल रोड पर RSRDC की ओर से लगे टोल पर खेरतल किसंगडबास के लोगों को टोल मुक्त कराये जाने की मांग रखी P.W.D. मंत्री भजनलाल जाटाओ के नाम विधायक दीपचन खेरिया को सोपे गए अविवासक संग की ओर से पत्र में लिखा है कि किसंगडबास और खेरतल के बीच की दूरी केवल आठ किलोमेटर की है खेरतल किसंगडबास तसन खेरतल बान्हुन रोड पर केवल 45-4 किलोमीटर की दूरी में दोनों तरफ टोल नाके लगा कर वहनों से डोल वसुली की जा रही है किसंगडबास खेरतल के लोगों से डोल वसुली किया जाना उसीज नहीं है पिर भी अगर किसी परीशितियों में लगाया भी जाता है तो किसंगर बात 살 के लोगों को टोल मुख्त रखा जाए किसंगर बात न्यायले में बड़ी जंखया में खैरतल किसंगर बात से अधिवक्ताओं का आना जाना होता ہے इसी प्रकार दोनों चहरों से लोगों का प्रशाथनिक एवं कारियों से अन्य कारियों से भी आना जाना रहता है इसलिए आमजन की समस्या को ध्यान में रखते हुए खैरतल किसंगरबास के लोगों को टोल मुक्त किया जाना आवशक है पत्र में लिखा है कि 31 अगस्ट 2020 को विधायक दीप्चंद खैरिया की ओर से प्रोजेक्ट निर्देश्चक यूनिट भरतपुर को किसंगरबास के लोगों को टोल मुक्त कराए जाने के लिए पत्र भी लिखा जा चुका है